क्या बताऊं भाई मक्य की खेती में खर्पतवारों की समस्या ने मुझे परिशान कर दिया है एक तु मजदूर आसानी से नहीं मिलते मिलते हैं तो मजदूरी बहुत मांगते हैं खर्पतवारों से निपटने के लिए कई बार स्प्री करना पड़ता है लेकिन फिर भी खर्पतवार नियंतरित नहीं होते जिसकी वज़े से मक्य की फसल को नुकसान होता है मैंने अलग-अलग खर्पतवार नाशी इस्तिमाल किये कुछ के प्रयोग से तो फसल भी पीली पड़ जाती है जिससे फसल का विकास सही से नहीं हो पाता परिणाम स्वरूप उत्पादन कम मिलता है इससे बचने के लिए अधिक मजदूर लगा कर निराई-गुडाई करवानी पड़ती है इसमें काफी खर्च हो जाता है लेकिन ये खर्पतवार फिर भी पूरी तरह से नियंतरित नहीं होते फिर मुझे एक दिन P.I. का इलीट मिला मैंने इलीट भी प्रयोग किया पर जब P.I. के इलीट का प्रभाव देखा तो वह मक्के के खेत में खर्पतवार ऐसे गाइब हुए कि जैसे थे ही नहीं P.I. के इलीट ने तो मेरी जिन्दगी बडल दी मुझे समझाये गया कि P.I. का इलीट काम कैसे करता है यह बहुत ही आधुनिक HPPD इनहिबिशन तकनीक पर आधारित खर्पतवार नाशक है जो खास कर मक्के की फसल के लिए बना है P.I. के इलीट के छिड़काव से खर्पतवार में क्लोरोप्लास की क्रिया विधी प्रभावित हो जाती है जिसके कारण पत्तियों में उपस्थिद हरे क्लोरोप्लास भोजन का निर्माण बंद कर देते हैं परिणाम स्वरूप खर्पतवार के पत्ते पीले और कमजोर पढ़ने लगते हैं तता सूख कर नश्ठ हो जाते हैं जबकि मक्य के पौधूं पर उसका कोई भी विपरीत असर नहीं पड़ता है पी आई का एलीट मक्य की सभी मुख्य संक्री और चोड़ी पत्ति के खर्पतवार जैसे इन सब को भली भाती नियंत्रित करता है पी आई के एलीट का उप्योग खर्पतवार की 2-5 पत्ति के अवस्था पर ही कर लेना चाहिए ध्यान रहे दोस्तों पी आई के एलीट के साथ सुलेरों का प्रयोग अवश्य करें इसे अपने विक्रेता बंदू से लेना ना भूले जो पी आई द्वारा किसानों को एलीट के साथ मुफ्त में दी जाती है और इसके प्रयोग से एलीट के कारे करने की शमता काफी बढ़ जाती है जिस कारण खर्पतवार जल से जल समाप्त हो जाते हैं और लंबे समय तक इसका प्रभाव भी मिलता है पी आई के एलीट के प्रयोग की विधी एक साथ बाल्टी में साढ़े नौ लीटर पानी ले इसमें 500 ग्राम सुलेरों डाल कर अच्छे से मिला लें अब इसमें 30 एमिल पी आई का एलीट डाल कर अच्छे से मिलाएं ताकि वो पूरी तरह से घुल जाए इस तरह आपका 10 लीटर मुख्य घुल तैयार हो गया है अब अपने नैपसिक स्प्रे टैंक में दो तिहाई हिस्सा साफ पानी डाल लें इसमें एक लीटर बनाया हुआ घुल डाल लें अब टैंक को पूरा भर लें और अल्थ में 30 एमिल स्टिकर डाल कर मिला लें ऐसे 10 स्प्रे टैंक एक एकड़ के लिए परियाप्त रहेंगे और प्रती एकड़ 500 लीटर पानी के साथ छिड़काव करें याद रहे स्प्रे के लिए फ्लैट फैन नूजल का ही इस्तमाल करें ध्यान रहे स्टिकर को कभी भी मुख्य गोल में ना मिलाएं इससे गोल फटने की संभावना हो सकती है छिड़काव करने से पहले ये सुनिश्चित कर लें कि मौसम साफ हो अगले दो-तीन घंटे में बारिश की कोई संभावना ना हो आईये जानते हैं कि P.I. के इलीट का प्रयोग मक्य के किसान को किस प्रकार लाब पहुचाता है P.I. के इलीट का मक्य के किसी भी प्रजाती एवं किसी भी अवस्ता पर कोई विपरीत प्रभाव नहीं परता P.I. के इलीट का मक्य के बार बोई जाने वाली अन्य फसलों पर भी कोई विपरीत प्रभाव नहीं परता PIK Elite के प्रयोग से मक्य के सभी मुख्य खर्पतवार, पूर्णतया, नियंत्रित हो जाते हैं PIK Elite के प्रयोग से बार-बार मजदूरों की जरूरत नहीं परती खर्पतवारों की समस्या से मुक्ती मिलने के कारण मक्य के पौधों का समूचित विकास होता है और खेती की लागत काफी कम हो जाती है उत्पादन भी अधिक मिलता है और हमें मिलते हैं चमकदार दानों से भरे हुए शानदार भुटे यारी किसानों के लिए मुनाफा ही मुनाफा आज ही पी आई का इलीट अपनाएं और मक्य के सभी मुख्य संकरी और चौड़ी पत्ती के खर्पतवारों से मुक्ती पाएं पी आई इलीट के प्रयोग संबंधी सावधानियां क्या करें? पी आई के इलीट के इस्तिमाल से पहले सुरक्षा निर्देश पत्र को ध्यान से पढ़ें और सुरक्षा निर्देशों का पालन करें पी आई के इलीट की बताई हुई मात्रा का ही इस्तिमाल करें P.I.K. Elite का उपयोग खरपतवार की 2-5 पत्ती की अवस्था पर ही करें P.I.K. Elite के साथ मुफ्त मिले सुलेरो का उपयोग अवश्य करें बताए गए निर्देश के अनुसार ही घोल बनाएं फ्लैट फैन नूजल का ही इस्तिमाल करें P.I.K. Elite का प्रयोग सिर्फ छिड़काव विदी से ही करें घोल बनाने के लिए साफ पानी का इस्तिमाल करें देर सो लीटर पानी में बनाया घोल यानि 10 नैपसैक, स्प्रे टैंक प्रती एकड़ी इस्तिमाल करें क्या ना करें? स्टीकर को स्टॉक घोल में कभी न मिलाएं स्टॉक घोल को ज़ादा समय तक ना रखें गंडा पानी प्रयोग ना करें मक्य के अतिरिक्ट किसी और फसल पर प्रयोग ना करें अगर दो से तीन घंटे में बारिश की आशंका हो तो इसका प्रयोग ना करें आस्मान साफ न होने पर इसका प्रयोग ना करें तो किसान भाईयो, P.I.K. एलीट का प्रयोग करो और मक्य की फसल में खर्बतवार संबंधी समस्याओं के आगे जुको मत